स्वागत है स्टूडेंट आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge point PCM में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रश्नावली तेरह पॉइंट चार का प्रश्न संख्या आठ से लेकर दस तक के हल। तो बने रहिएगा, आप लोग को वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है। और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार हैं तो आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि इतनी मेहनत करने के बाद आप लोग भी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया कीजिए। चलिए साथियों, आज के इस प्रश्न को हल करना प्रारंभ करते हैं। हमारा जो प्रश्न है इसमें कहा गया है, धातु की चादर से बना और ऊपर से खुला एक बर्तन शंकु के छिन्नक के आकार का है, जिसकी ऊंचाई 16 सेंटीमीटर तथा निचले और ऊपरी सिरों की त्रिज्याएं 8 और 20 सेंटीमीटर हैं। 20 रुपया प्रति लीटर की दर से इस बर्तन को पूरा भर सकने वाले दूध का मूल्य ज्ञात कीजिए। इस बर्तन को बनाने के लिए प्रयुक्त धातु की चादर का मूल्य आठ रुपया प्रति <coughs> सौ वर्ग सेमी की दर से ज्ञात करना है। यानी कि स्टूडेंट इस प्रश्न में काफ़ी प्रश्न पूछा गया है। चलिए एक एक करके हम लोग इस प्रश्न को हल करते हैं। साथियों, इसमें जो है लगभग दो प्रश्न पूछा गया है। सबसे पहले दूध का मूल्य, यानी कि जो बर्तन है छिन्नक, शंकु जो है छिन्नक का आकार का है, उस बर्तन का जो है आपको सबसे पहले उसमें कितना दूध आएगा उसका मूल्य बताना है। उसके बाद उसको बनाने में कितनी धातु प्रयुक्त हुई उसका मूल्य बताना है। यानी दो चीज़ें आपको इसमें ज्ञात करना है। आइए एक एक करके हम लोग इस प्रश्न को हल करते हैं साथियों। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, शंकु की जो, शंकु के छिन्नक की जो ऊंचाई दिया है उसको लिख लेना है और जो त्रिज्याएं दिया है उनको लिख लेना है। उसके बाद आयतन का फार्मूला लगाना है। चलिए साथियों, <coughs> हमारा जो ऊंचाई दिया है ये दिया है सोलह सेंटीमीटर, तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ छिन्नक की ऊंचाई की ऊंचाई एच बराबर सोलह सेंटीमीटर। इतनी बातें आप लोग समझ गए होंगे। ये दो वैल्यू हमारा दिया गया था, मैंने इसको लिख लिया। आप लोग देख सकते हैं इस प्रश्न में आठ सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर यहाँ पर मैंने और ऊंचाई सोलह सेंटीमीटर दोनों वैल्यू को लिख लिया हूँ। अब क्या करना है, जो बर्तन है वो छिन्नक के आकार का है, तो छिन्नक का आयतन का जो फार्मूला होता है वही फार्मूला आपको लगाना है। यहाँ पर लिखते हैं बर्तन का आयतन या छिन्नक का आयतन, छिन्नक का आयतन का आयतन, तो छिन्नक का आयतन का फार्मूला होता है एक बटे तीन पाई एच और उसके बाद ब्रैकेट में होता है साथियों आर वन का स्क्वायर प्लस are to का square plus R one into R two होता है। ये फार्मूला होता है छिन्नक के आयतन का। अब उसके बाद इसमें ला करके मान को रखना है।
तो एक बटे तीन गुणे उसके बाद पाई का मान स्टूडेंट आप रखें या ना रखें उसके बाद कोई फ़र्क नहीं है, तो इसलिए पाई का मान अभी मत रखिए। उसके बाद एच का मान कितना है, सोलह सेंटीमीटर है तो सोलह लिख लेता हूँ। उसके बाद आर वन are to का मान कितना है, आर वन का बीस का स्क्वायर, are to का मान आठ का स्क्वायर, तो बीस का स्क्वायर उसके बाद प्लस आठ का स्क्वायर उसके बाद plus R one R two कितना है साथियों, यानी बीस गुणे आठ, बीस गुणे आठ, इतना वैल्यू आपका दिया गया है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको कैलकुलेट करेंगे। तो कैलकुलेट करेंगे तो इसको मैं लिख लिख सकता हूँ सोलह पाई, सोलह पाई उसके बाद बटे में तीन है साथियों, तीन कर दीजिएगा। उसके बाद ब्रैकेट के अंदर बीस बीस हम चार सौ होता है, प्लस आठ ढाई चौंसठ होता है, प्लस बीस अट्ठे एक सौ साठ होता है, एक सौ साठ यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। अब उसके बाद इसको जब मैं कैलकुलेट करूँगा साथियों तो ये हो जाएगा आपका सोलह पाई, उसके बाद बटे में तीन है तो तीन, उसके बाद गुणे में इन सबको आपको टोटल जोड़ लेना है साथियों। तो इन सबको आप जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा छः सौ चौबीस, छः सौ चौबीस घन सेमी। यहाँ पर ये आपका आ जाएगा छः सौ चौबीस। एक मिनट, इसको आप कैंसिल भी कर सकते हैं, आप लोग चाहें तो इसको कैंसिल कर सकते हैं साथियों। तो इसको आप कैलकुलेट करेंगे, तीन से यहाँ पर इसको भाग कर दीजिए, तो तीन से भाग करेंगे तो आपका दो सौ आठ आ जाएगा। तो यहाँ पर आपका जो बच रहा है ये सोलह पाई और गुणे दो सौ आठ, यानी कि यहाँ पर सोलह पाई उसके बाद गुणे में दो सौ आठ है, दो सौ आठ कर दीजिए। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे साथियों। अब उसके बाद क्या करेंगे, सोलह का गुणा आप दो सौ आठ में करेंगे साथियों, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा तीन हज़ार, आपका आ जाएगा तीन हज़ार तीन सौ अट्ठाईस, तीन हज़ार तीन सौ अट्ठाईस और पाई है तो पाई भी लिख दीजिएगा। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। इतना घन सेमी आपका जो है निकल करके आ जाता है, घन सेमी, ये जो है छिन्नक का आयतन निकल करके आ जाता है। अब उसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है साथियों, इसमें जो है बीस रुपये प्रति इतने आयतन में जो है छिन्नक के इतने आयतन में बीस रुपये प्रति लीटर की दर से जो है इसमें दूध रखा जाता है। तो आपको इसमें जितना दूध है उसका पूरा आयतन बताना है आप सभी को। उसके बाद क्या करना है साथियों, यहाँ पर आपको तीन हज़ार तीन सौ अट्ठाईस गुणे पाई का मान भी तीन दशमलव एक चार रख देना है। उसके बाद इसको भी कैलकुलेट कर लीजिएगा आप, तो इसको भी कैलकुलेट करेंगे आप तो आपका आंसर जो आएगा वो आ जाएगा दस दस हज़ार चार सौ उनचास, चार सौ उनचास पॉइंट में भी लिखा जाएगा नौ दो घन सेमी। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे, इतनी बातें आप सभी को क्लियर हो गई होगी। अब उसके बाद क्या करना है आप सभी को, यहाँ पर बीस रुपये प्रति लीटर की दर से दूध का मूल्य बताना है। इसमें जितना दूध रखा है बीस रुपये प्रति लीटर की दर से इसमें दूध का मूल्य बताना है आप सभी को। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, बीस लीटर जो है बीस रुपये प्रति लीटर से इसमें दस लीटर दूध है। यहाँ पर आपको प्रश्न में देख लेना है। देखिए इस, इसमें स्टूडेंट कहाँ का आ गया प्रश्न में, बीस रुपये प्रति लीटर की दर से जो है बर्तन में पूरा भर जा सकने वाले दूध का मूल्य ज्ञात करना है। तो यहाँ पर आइए अब हम लोग दूध का मूल्य ज्ञात करते हैं। उसके बाद आपको साथियों यहाँ पर क्या करना है, ये घन सेमी में है, इसको आपको लीटर में बदलना पड़ेगा। तो घन सेमी से लीटर में बदलने के लिए आपको क्या करना है, आपको वैल्यू पता होना चाहिए कि साथियों जो आपका मान होता है एक लीटर बराबर एक हज़ार एम एल होता है, तो उसको आप लीटर में बदलेंगे तो एक हज़ार से इसमें भाग कर देंगे। तो यहाँ पर एक हज़ार से भाग करेंगे तो दस हज़ार चार सौ उनचास पॉइंट नौ दो नौ दो, उसके बाद बटे में साथियों एक हज़ार से भाग करेंगे तो ये पूरा आपका लीटर में चेंज होकर के आएगा। यानी कि ये पूरी वैल्यू आपका आ जाएगा स्टूडेंट दस पॉइंट दस पॉइंट आपका आ जाएगा चार पाँच जीरो, चार पाँच जीरो और ये आ जाएगा लीटर में। किसमें आ जाएगा साथियों? लीटर में आपका आ जाएगा। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। अब आपको क्या करना है, बीस रुपये प्रति लीटर की दर से दूध का मूल्य ज्ञात करना, यानी कि उसमें दस लीटर दूध है, दस लीटर दूध उसमें रखा हुआ है, तो आपको बीस रुपये प्रति लीटर की दर से दूध का मूल्य ज्ञात करना है। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, चूँकि बीस रुपये प्रति प्रति लीटर की दर से दूध का मूल्य, दूध का मूल्य तो क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा बीस, बीस गुणे, उसके बाद साथियों इसमें जितना बीस रुपये प्रति लीटर की दर से निकालना है, ये प्रश्न में आपके कहा गया है, इसमें आपको जितना दूध है उससे गुणा कर देना है, तो दस पॉइंट चार पाँच जीरो और उसके बाद इसमें गुणा कर दीजिएगा साथियों आप, तो इसका इसमें जब आप गुणा करेंगे तो आपका आ जाएगा दो सौ नौ रुपया, दो सौ नौ रुपया। तो ये आपका एक आंसर ये हो जाता है साथियों। आशा करते हैं आप सभी लोग इतना समझ गए होंगे। अब उसमें एक प्रश्न, अभी हमारा एक प्रश्न का हल आया है साथियों, अभी हमें इसमें दो, एक प्रश्न और निकालना है। एक प्रश्न क्या निकालना है, यानी कि जिस बर्तन में दूध रखा हुआ है उस बर्तन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, तो आइए उसको भी हम लोग हल करते हैं। तो अब अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट इतना कर सकते हैं साथियों। उसके बाद आगे हल करते हैं हम सभी लोग। आइए चलते हैं अगले प्रश्न पे। साथियों इस प्रश्न में कहा गया है कोई बाल्टी शंकु के छिन्नक के रूप की है जिसकी ऊंचाई 30 सेंटीमीटर तथा निचले और ऊपरी सिरों की त्रिज्याएं क्रमशः 10 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर है। इस बाल्टी की धारिता तथा संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। पच्चीस रुपये प्रति लीटर की दर से इसमें दूध रखा है तो उसका लागत भी आपको बताना है। चलिए साथियों आइए इस प्रश्न को हम लोग हल कर लेते हैं। प्रश्न बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पर जो बर्तन है वो छिन्नक के आकार का है, तो छिन्नक की ऊंचाई दिया गया है, यहाँ पर लिख ले लिख लिया जाता है। एक एक करके हम लोग लिखते हैं। शंकु के छिन्नक की ऊंचाई, शंकु के छिन्नक की ऊंचाई ये आपका साथियों दिया गया है एच बराबर तीस सेंटीमीटर है आपका, एच बराबर तीस सेंटीमीटर है, मैंने तीस सेंटीमीटर लिख लिया। और उसके बाद इनकी त्रिज्याएं जो है आर वन are to का मान दिया गया है दस सेंटीमीटर बीस सेंटीमीटर। तो शंकु के जो है निचले सिरे की त्रिज्या are to बराबर मान लेता हूँ दस सेंटीमीटर। शंकु के के छिन्नक छिन्नक के निचले सिरे की त्रिज्या त्रिज्या इसको साथियों मैं मान लेता हूँ निचले सिरे की त्रिज्या are to बराबर बीस सेंटीमीटर है, बीस सेंटीमीटर। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद छिन्नक के ऊपरी सिरे की त्रिज्या, छिन्नक के ऊपरी सिरे की त्रिज्या त्रिज्या इसको मान लेता हूँ आर आर वन बराबर साथियों, इसको मान, एक मिनट एक मिनट एक मिनट साथियों, यहाँ पर हम लोग गलत करे हैं। ए आर टू जो है इसको दस सेंटीमीटर, पहले दस सेंटीमीटर दिया गया है तो पहले आप दस सेंटीमीटर कीजिए। उसके बाद इसको आर वन बराबर दूसरा हमारा कितना है बीस सेंटीमीटर है, तो इसको आप बीस सेंटीमीटर कर लीजिए। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। अब उसके बाद क्या करना है साथियों, छिन्नक की धारिता निकालना है। यहाँ पर धारिता ज्ञात करने के लिए बाल्टी की धारिता, यानी कि बाल्टी छिन्नक के आकार का होता है, तो यहाँ पर लिखते हैं छिन्नक की धारिता, छिन्नक यानी कि बाल्टी, यहाँ पर शॉर्ट में मैं लिख देता हूँ ब्रैकेट में, की धारिता। धारिता का मतलब होता है आयतन। तो छिन्नक का आयतन क्या होता है, एक बटे तीन, उसके बाद पाई एच, पाई एच और ब्रैकेट में होता है आर वन का स्क्वायर प्लस are to का square plus R one into R two होता है। यहाँ तक आप लोग को क्लियर होगा। अब इसमें ला करके मान को रख लेना है साथियों, तो एक बटे तीन, उसके बाद गुणे में पाई का मान तीन दशमलव एक चार इसमें रखना है, क्योंकि इसमें कहा गया है साथियों। प्रश्न में आप लोग देखेंगे तो आपके प्रश्न में तीन दशमलव एक चार कहा गया है कि तीन दशमलव एक चार आप यूज करेंगे। इतनी बात आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद गुणे में साथियों, गुणे में एच का मान कितना है, एच का मान तीस सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर तीस रख लीजिएगा। उसके बाद आर वन are to का मान लाइए रखिए, तो देखिए <coughs> आर वन का मान बीस और are to का मान दस, तो यहाँ पर आर वन का मान बीस का स्क्वायर, उसके बाद प्लस are to का मान साथियों आपका दस है तो दस का स्क्वायर, उसके बाद प्लस में R one into R two होता है यानी दस गुणे बीस। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। अब हम सभी लोग इसको कैलकुलेट करेंगे साथियों, तो देखते हैं कितना हमारा आंसर आएगा। तो अगर मैं इसको कैलकुलेट करता हूँ साथियों तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा, तो ये आ जाएगा तीन दो तीस, तीन दो तीस यानी दस आ जाएगा, और उसके बाद तीन दशमलव एक चार गुणे में ये आपका दस आ गया तो दस लिख दीजिएगा। उसके बाद ब्रैकेट के अंदर साथियों बीस बीस चार सौ होता है, प्लस दस दहाइम सौ होता है, प्लस बीस दहाइम दो सौ होता है। इतनी बातें आप लोग समझ रहे होंगे। अब उसके बाद साथियों इसका गुणा इसमें करेंगे तो दशमलव एक अंक बाद लेफ्ट हो जाएगा, यानी कि ये दशमलव यहाँ आ जाएगा, तो ये आ जाएगा तीन इकतीस दशमलव चार, उसके बाद गुणे में साथियों और इन सबको जोड़ लिया जाएगा तो चार देखिए चार दो छः एक सात सौ हो जाएगा। ये आप सभी का कितना हो जाएगा साथियों, सात सौ हो जाएगा। अब उसके बाद सात सौ का गुणा तीन दशमलव एक चार में करेंगे साथियों तो ये आपका जो मान आएगा वो आएगा साथियों आपका इक्कीस हज़ार नौ सौ अस्सी घन सेमी, इक्कीस हज़ार नौ सौ अस्सी घन सेमी, इतना आपका निकल करके आ जाएगा। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। अब उसके बाद क्या करना है, ये घन सेमी में साथियों तो इस, इसमें एक हज़ार से भाग कर देंगे तो ये आपका लीटर में आ जाएगा, यानी कि इसमें आप एक हज़ार से भाग कर देंगे इक्कीस इक्कीस हज़ार नौ सौ अस्सी भागे एक हज़ार, तो एक हज़ार से भाग कर देंगे तो ये आपका कुल मिलाकर के आ जाएगा साथियों, ये आपका आ जाएगा, भाग करेंगे तो यहाँ से आपका आएगा साथियों इक्कीस पॉइंट नौ आठ लीटर में निकल करके आ जाएगा, घन सेमी से आपका लीटर में निकल करके आ जाएगा। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। अब इसमें साथियों जो है एक लीटर का दाम जो है पच्चीस रुपये प्रति लीटर की दर से दूध का मूल्य यानी लागत बताना है, तो एक लीटर का दाम पच्चीस रुपया है, तो आपको इसमें जितना लीटर दूध है उसका पूरे का मूल्य बताना है। यहाँ पर चूंकि मैं लिख देता हूँ, चूंकि क्या लिख देता हूँ, एक लीटर दूध की लागत जो है, एक लीटर दूध का लागत लागत कितना है साथियों, पच्चीस रुपया है आपका, पच्चीस रुपया है। यहाँ तक आप लोग समझ रहे होंगे। तो आपको इतने लीटर दूध का मान बताना है, तो यहाँ पर चूँकि तो आपका जो आंसर हो जाएगा ये आप बोलेंगे कि इक्कीस पॉइंट नौ आठ लीटर लीटर दूध की लागत, दूध की लागत, तो ये क्या हो जाएगा, पच्चीस गुणे पच्चीस गुणे इक्कीस पॉइंट नौ आठ, इतना का आपको पच्चीस रुपये से दूध में गुणा कर देना है पैसे से, तो आपका जो मान आएगा साथियों रुपये में जो आंसर आएगा वो आ जाएगा पाँच सौ उनचास, पाँच सौ उनचास पॉइंट में पाँच जीरो, इतना आपका आंसर आ जाता है। आशा करते हैं आप सभी लोग इस प्रश्न काल समझ गए होंगे।
अब उसके बाद साथ ही इसी में एक चीज़ और भी ज्ञात करना है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल भी ज्ञात करना है, यानी जो छिन्नक होता है उसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल भी ज्ञात करना है। तो छिन्नक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए आपको तिर्यक ऊंचाई पता होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको जो है उसकी तिर्यक ऊंचाई आपको पता करना होगा। तो चलिए आइए तिर्यक ऊंचाई हम लोग इसका निकाल लेते हैं, बाल्टी की तिरछी ऊंचाई। तो यहाँ पर मैं फार्मूला लिख देता हूँ, बाल्टी की तिर्यक ऊंचाई। तो साथियों बाल्टी की तिर्यक ऊंचाई एल बराबर होता है, एल बराबर होता है अंडर रूट में साथियों ये होता है H square plus plus R one minus R two का स्क्वायर होता है। अब इसमें मान ला करके रखेंगे तो एल बराबर साथियों अंडर रूट में एच का मान कितना है आप लोग देख सकते हैं, एच का मान तीस सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर तीस ला करके रख देंगे तो तीस का स्क्वायर, उसके बाद plus R one minus R two, यानी आर वन का मान बीस है और are to का मान दस है। तो यहाँ पर आप लोग मान रखेंगे कि बीस माइनस आर वन का मान बीस है, are to का मान दस है और इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दीजिएगा। तो यहाँ से आपका निकल कर आ जाएगा आर बराबर तीस, तीन त्रिक्का नौ, ये आपका नौ सौ हो जाएगा, ये नौ सौ हो जाएगा। उसके बाद प्लस बीस में से दस को घटाएंगे, बीस में से दस को घटाएंगे तो दस आएगा, दस का स्क्वायर आपका सौ हो जाता है। उसके बाद साथ ही यहाँ से आ जाएगा एल बराबर, ये आपका देखिए कितना हो जाएगा, एक हज़ार हो जाता है। ये आपका टोटल फाइनली एक हज़ार हो जाता है। यहाँ तक आप लोग समझ रहे होंगे। और उसके बाद साथ ही एक हज़ार का जो वर्गमूल होता है ये आ जाएगा इकतीस पॉइंट छः दो, एक हज़ार का वर्गमूल इकतीस पॉइंट छः दो, ये आपका सेमी में निकल करके आ जाता है, बाल्टी की तिरछी ऊंचाई निकल करके आ जाती है। यहाँ तक आप लोग समझ रहे होंगे। अब उसके बाद इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल अब बिल्कुल बहुत आसानी से ज्ञात हो सकता है साथियों। कैसे ज्ञात होगा, आइए उसको हम लोग भी निकालते हैं। तो यहाँ पर हम लोग निकालेंगे बाल्टी के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। यहाँ पर लिख लेते हैं बाल्टी का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हम लोग फार्मूला लगाएंगे। कौन सा फार्मूला लगाएंगे? बाल्टी का पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस निचले सिरे का पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्योंकि बाल्टी में पेदी जो होता है ये गोलाकार होता है, तो पेदी उसमें नहीं शामिल होता है, तो पेदी जो होता है उसको भी आपको उसमें शामिल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिखेंगे बाल्टी का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, बाल्टी का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, उसके बाद प्लस निचले सिरे का क्षेत्रफल, निचले सिरे का क्षेत्रफल। इतनी बात आप लोग समझ रहे होंगे। अब इसमें फार्मूला को ला करके आपको रखना है। तो बाल्टी का यानी छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है? ये होता है पाई एल और ब्रैकेट में R one plus R two होता है। प्लस निचला सिरा वृत्ताकार होता है तो वृत्त, वृत्ताकार सिरे का क्षेत्रफल क्या होगा? ये होता है पाई आर स्क्वायर, लेकिन निचला सिरा जो है त्रिज्या के रूप में are to माना गया है तो are to का स्क्वायर कर दीजिएगा। अब इसमें मान आपको ला करके रखना है साथियों। तो पाई का मान आपको कितना रखना है? तीन दशमलव एक चार, क्योंकि आप पहले भी तीन दशमलव एक चार रख चुके हैं। उसके बाद एल का मान अभी आपने कितना निकाला है? यहाँ पर तीन दशमलव इकतीस पॉइंट छः दो, तो यहाँ पर एल का मान इकतीस पॉइंट छः दो इतना रख देंगे। उसके बाद आर वन are to का मान, आइए यहाँ से देखते हैं हम सभी लोग। आर वन are to का मान दस और बीस है, तो यहाँ पर हम लोग दस और बीस रख लेते हैं। इतनी बातें आप लोग समझ रहे होंगे। आर वन are to का मान कितना है साथियों? आपका बीस और बीस और दस है, तो बीस प्लस दस, बीस प्लस दस, उसके बाद में साथियों बीस प्लस दस, उसके बाद में साथियों आपको करना क्या है, प्लस पाई का मान तीन दशमलव एक चार रखना है, तो पाई का मान तीन दशमलव एक चार आप लोग रख लीजिएगा, तीन दशमलव एक चार। उसके बाद गुणे में साथियों are to का मान कितना है, are to का मान आप सभी का, are to का मान दस है तो दस रख लीजिएगा, और इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर भी कर दीजिएगा आप सभी लोग। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद आपका आ जाएगा तीन दशमलव एक चार, उसके बाद गुणे में इकतीस पॉइंट छः दो, उसके बाद गुणे में बीस और दस तीस हो जाएगा, तीस, उसके बाद प्लस में तीन दशमलव एक चार, उसके बाद गुणे में दस का स्क्वायर सौ हो जाएगा। यहाँ तक आप लोग समझ रहे होंगे। इन सबका टोटली फाइनली गुणा कर देंगे आप सभी लोग। तो आप लोग पूरा गुणा करेंगे तो आपका आ जाएगा उनतीस पॉइंट अठहत्तर, उनतीस, एक मिनट, दो हज़ार नौ सौ अठहत्तर पॉइंट में आएगा साथियों आपका छः जीरो चार। उसके बाद प्लस में इसका गुणा इसमें करेंगे तो ये आपका तीन सौ चौदह हो जाएगा, यहाँ से दशमलव गायब हो जाएगा। उसके बाद में साथियों इसको जोड़ लीजिएगा, तो इसको अगर आप लोग जोड़ते हैं तो आपका आंसर जो आ जाएगा वो आएगा साथियों आपका तीन सौ, एक मिनट एक मिनट साथियों, ये आपका जो मान आएगा ये टोटली, तो स्टूडेंट अगर आप इसको कैलकुलेट कर लेते हैं यानी जोड़ लेते हैं तो आपका जो मान आएगा वो आएगा साथियों आपका तीन हज़ार दो सौ बानवे पॉइंट में छः, पॉइंट में छः इतना आपका जो है साथियों सेमी स्क्वायर आ जाता है इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल, सेमी स्क्वायर, ये आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो एक आंसर आपका ये भी हो जाएगा। तो दो आंसर हमारा आ चुका है साथियों। अब हम लोग तीसरा मान निकालते हैं, यानी तीसरा आंसर निकालेंगे हम सभी लोग।
चलिए आइए तीसरा आंसर हम लोग निकालते हैं। तीसरा आंसर देखते हैं हम लोग का क्या आएगा। मैं आपको इसका स्क्रीनशॉट दे देता हूँ, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं साथियों कि ये प्रश्न किस तरीके से हल किया गया है। देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है, ये रहा आपका फर्स्ट सॉल्यूशन, यानी कि साथियों इसको हल करने पर एक मान जो आपका ये है तो एक आंसर आपका ये हो गया। उसके बाद दूसरा आंसर आपका ये हो जाता है साथियों। उसके बाद तीसरा आंसर पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना था आप सभी को, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने के लिए आपको तिर्यक ऊंचाई पता होना चाहिए था, तो तिर्यक ऊंचाई यहाँ से हमने निकाला है। उसके बाद यहाँ से निकालने के बाद साथियों आपका यहाँ से फाइनली जो है तीनों आंसर आ जाता है, तो आपका तीसरा आंसर ये हो जाएगा। आशा करते हैं आप सभी लोग इस प्रश्न का हल भी समझ गए होंगे। ये आपका था प्रश्न संख्या नौ साथियों। अब आइए हम लोग आते हैं प्रश्न संख्या दस पे। साथियों ये रहा प्रश्न संख्या दस। इस प्रश्न में कहा एक तंबू को एक शंकु रखकर शंक्वाकार छिन्नक के रूप में बनाया जाता है। छिन्नक के ऊपरी और निचले सिरों का व्यास क्रमशः बीस सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर है तथा ऊंचाई चौबीस सेंटीमीटर है। यदि तंबू की ऊंचाई अट्ठाईस मीटर हो तो कैनवस का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, यानी कि उस तंबू को बनाने में कितना कैनवस लगा उसका आपको क्षेत्रफल बताना है। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, एक तंबू को बना लेते हैं। कुछ इस तरीके से तंबू की आकृति होती है साथियों। तो हमने इस तंबू को यहाँ पर बना लिया। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे साथियों। इस तरीके से हमने तंबू को बना लिया साथियों। उसके बाद क्या कहा है, इसके निचले के सिरे की त्रिज्या देखते हैं। इनके व्यास जो है, व्यास दिए गए हैं तो त्रिज्या हमको निकालना पड़ेगा। बीस सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर है। तो एक मिनट, यहाँ पर इसकी सीधी ऊंचाई भी है, यहाँ पर इसकी सीधी ऊंचाई भी आपको निकालना पड़ेगा। इसकी सीधी ऊंचाई कितना है साथियों, इसकी सीधी ऊंचाई चौबीस सेंटीमीटर है, कुल मिलाकर अट्ठाईस सेंटीमीटर है। तो यानी कि एक मिनट, यहाँ पर इसमें स्टूडेंट काफ़ी क्रिएट करना पड़ेगा। तो इसमें बीच में साथियों आपका जो है, बीच में थोड़ा सा कटा हुआ भाग है इसका, यहाँ से इतना कटा हुआ भाग है इसका। अब उसके बाद यहाँ पर जो इस इतने भाग की ऊंचाई है साथियों, ये आपका यहाँ पर देख सकते हैं चौबीस, पूरा आपका अट्ठाईस है, टोटल आपका जो है अट्ठाईस सेंटीमीटर ऊंचा है, अट्ठाईस मीटर है, सेंटीमीटर में नहीं मीटर में है, अट्ठाईस मीटर है। उसके बाद साथियों जो यहाँ पर जितना कटा हुआ भाग इतने की ऊंचाई चौबीस चौबीस मीटर है। तो यहाँ पर हम लोग चौबीस मीटर कर लेते हैं इसको। इतनी ऊंचाई साथियों हमारा चौबीस मीटर है। अब आप लोग ध्यान दीजिए, इतना साथियों आपका चौबीस है और पूरा अट्ठाईस है, तो यानी कि इतने का ऊंचाई कितना होगा, तो इतने की ऊंचाई कितना होगा साथियों, तो चौबीस और कितना, चौबीस और चार अट्ठाईस, यानी कि इतने की ऊंचाई आपका चार सेंटीमीटर हो जाएगा। इतने की ऊंचाई आपका चार सेंटीमीटर हो जाएगा। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। इतनी बातें आप सभी को क्लियर है साथियों। अब उसके बाद आपको करना क्या है, इसका मान निकालना है, कैलकुलेट करना है आप सभी को। तो इनकी त्रिज्याओं को भी लिख लिया जाए। इनके व्यास दिए हैं बीस सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर, यानी कि चौड़े वाले सिरे का व्यास दस सेंटीमीटर, एक मिनट, बीस बीस सेंटीमीटर है और पतले वाले सिरे के व्यास छः सेंटीमीटर है, यानी कि इसका व्यास छः सेंटीमीटर है। तो त्रिज्या आधा आधा होगा, तो त्रिज्या कितना होगा, दस सेंटीमीटर होगा, आपको पता है, और इसका तीन सेंटीमीटर हो जाएगा। यहाँ तक आप लोग को क्लियर हो गया। फाइनली इतनी बात आप लोग समझ गए होंगे। अब उसके बाद क्या करना है, इनका मान डिनोट कर लेना है आपको, आप लोग को साथियों। तो चलिए इसका मान हम लोग डिनोट कर लेते हैं। सबसे पहले छिन्नक के ऊपरी सिरे की त्रिज्या, यहाँ पर ये जो छिन्नक है हमारा, छिन्नक के ये ऊपरा सिरा या निचला सिरा है, तो छिन्नक के ऊपरी सिरे की त्रिज्या यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ। यहाँ पर मैंने लिख लिया है साथियों। देखिए ये जो छिन्नक है इसके निचले सिरे की त्रिज्या व्यास छः सेंटीमीटर है, तो त्रिज्या निकालेंगे तो क्या होगा आपका, छः बटे दो करेंगे, छः बटे दो और भाग करेंगे तो ये बराबर तीन सेंटीमीटर निकल कर के आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर इसको भी निकालेंगे निचले सिरे की, ये ऊपरी सिरे की था निचले सिरे का निकालेंगे तो व्यास बीस सेंटीमीटर है और इसको त्रिज्या बनाएंगे तो इसमें दो से भाग करेंगे आप सभी लोग तो आपका निकल करके आएगा दस सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर आपका निकल करके आ जाएगा। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। एक मिनट साथियों, एक मिनट, एक मिनट, ये सेंटीमीटर में नहीं है आपका, मीटर में है। सेंटीमीटर काटिए, ये मीटर में है आपका। अब उसके बाद क्या करना है आप सभी को, छिन्नक की ऊंचाई कितना, चौबीस सेंटीमीटर, तो छिन्नक केवल आपका इतना है, केवल यही आपका ऊपर वाला शंख हो गया, छिन्नक केवल आपका यही इतना है साथियों, यहाँ से लेकर यही है। छिन्नक की ऊंचाई चौबीस सेंटीमीटर है, यहाँ पर इसको भी लिख लिया जाए, छिन्नक की ऊंचाई, छिन्नक की ऊंचाई एच बराबर चौबीस मीटर है, चौबीस मीटर भी लिख लेते हैं हम सभी लोग। और तंबू की कुल ऊंचाई अट्ठाईस मीटर है, तंबू की कुल ऊंचाई यानी ये पूरा तंबू है, इसकी कुल ऊंचाई अट्ठाईस मीटर है, इसको भी लिख लिया जाए। तंबू की कुल ऊंचाई, तंबू की कुल ऊंचाई, इसको कैपिटल एच मान लिया जाए साथियों, इसको कैपिटल एच मान लिया जाए, कैपिटल एच बराबर आपका अट्ठाईस मीटर है, अट्ठाईस मीटर। यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे इतनी बात। अब आइए हम लोग इस प्रश्न को ध्यानपूर्वक हल करते हैं साथियों। तो फाइनली हम लोगों ने मान डिनोट कर लिया है साथियों। अब उसके बाद क्या करना है, हमें कैनवस का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो देखिए हमें डायरेक्टली तो इस फार्मूले से निकाल नहीं सकते हैं, हमें इसमें क्या करना पड़ेगा, इस छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा, उसके बाद इस शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। दोनों को हम जोड़ देंगे तो हमारा मान निकल जाएगा। तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आप लोग ध्यानपूर्वक समझिएगा। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने के लिए तिर्यक ऊंचाई पता होना चाहिए, तो हमें दोनों की तिर्यक ऊंचाई निकालना पड़ेगा। इस छिन्नक का भी तिर्यक ऊंचाई निकालना पड़ेगा, उसके बाद इस शंकु की भी तिरछी ऊंचाई निकालना पड़ेगा, तभी हमारा वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात हो पाएगा साथियों। तो आइए अब हम लोग एक एक करके वक्र पृष्ठीय क्षेत्र तिर्यक ऊंचाई निकालते हैं। तो सबसे पहले इस छिन्नक वाले का निकालते हैं, छिन्नक का तिर्यक ऊंचाई, छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई, ये हो गया छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई। इसको मान लेता हूँ एल वन। एल वन बराबर अंडर रूट में छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई का फार्मूला आप लोग को पता है, H square, H square plus R one minus R two का होल स्क्वायर होता है। इसमें मान को ला करके रखा जाएगा तो एच का मान कितना है आप सभी का, देख लीजिए आप सभी लोग, एच का मान आपका चौबीस सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर चौबीस का स्क्वायर, उसके बाद plus R one minus R two कितना है, देखिए आप सभी लोग साथियों, यहाँ पर जो है आर वन are to का, are to का मान जो है ये कम होता है, तो are to को इसको कर लीजिए, आर वन इसको कर लीजिए। तो आर वन are to का मान दस और तीन सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर करेंगे दस माइनस तीन, दस माइनस तीन का स्क्वायर। अब इसको कैलकुलेट करेंगे तो एल वन बराबर आपका आ जाएगा चौबीस, चौबीस एम पाँच सौ छिहत्तर होता है, तो पाँच सौ छिहत्तर माइनस ये दस में से साथियों तीन घटाएंगे तो सात आएगा, और सात का स्क्वायर निकालेंगे तो सात सते उनचास होता है, यहाँ पर उनचास हो जाएगा। उसके बाद एल वन बराबर यहाँ से आपका निकल करके आ जाएगा पाँच सौ छिहत्तर में से जो है उनचास को घटा देंगे आप सभी लोग तो छः सौ पच्चीस आ जाएगा। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट साथियों, प्लस है, प्लस कीजिए। तो इसको जोड़ेंगे तो छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस, उसके बाद एल वन बराबर छः सौ पच्चीस का वर्गमूल पच्चीस होता है, यानी कि छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई आपको पता हो गया। अब जो है इस शंकु की तिर्यक ऊंचाई निकालना है, इस शंकु वाले का, इस शंकु वाले आकृति का तिर्यक ऊंचाई निकालना है, केवल इतने इतने आकृति का। तो यहाँ पर निकाल लेते हैं शंकु की तिरछी ऊंचाई, शंकु की तिर्यक ऊंचाई, तो इसको मान लीजिए एल टू, और शंकु की तिर्यक ऊंचाई क्या होता है साथियों, H square plus R square होता है, H square plus R square होता है, H square plus R square होता है। तो आर स्क्वायर में त्रिज्या ऊपर वाले सिरे की त्रिज्या are to माने हैं, ऊपर वाले सिरे की त्रिज्या are to माने हैं, यहाँ पर देख सकते हैं तीन सेंटीमीटर, तो यहाँ पर are to का स्क्वायर हो जाएगा, are to का स्क्वायर। अब उसके बाद यहाँ पर साथियों इसकी जो ऊंचाई है, देखिए यहाँ पर पूरी ऊंचाई तो आपने कैपिटल एच माना है और छिन्नक की ऊंचाई स्मॉल एच माने हैं, तो इतनी ऊंचाई को आप एच वन मान लीजिए, यानी कि ये एच वन बराबर जो है आपका चार सेंटीमीटर, ये यहाँ पर छिन्नक की ऊंचाई है, तो यहाँ पर एच वन का स्क्वायर कर लीजिए। अब इसमें मान ला करके रखते हैं तो एल टू बराबर साथियों एच वन का मान कितना चार सेंटीमीटर है, तो चार का स्क्वायर, उसके बाद प्लस are to का मान कितना है साथियों तीन सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर रखते हैं तीन का स्क्वायर। इतनी बात आप लोग समझ गए होंगे। तो एल टू बराबर आ जाएगा चार चौके सोलह प्लस तीन त्रिक का नौ, तो एल टू बराबर सोलह नौ पच्चीस, सोलह नौ कितना होता है साथियों पच्चीस होता है, सोलह नौ पच्चीस, तो एल टू बराबर पच्चीस का वर्गमूल कितना आएगा पाँच निकल करके आ जाएगा, पाँच मीटर। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद अभी ये आंसर नहीं है साथियों, आप लोग इसके लिए चिंता मत करें, बस आपको आंसर आने वाला है। अब कैनवस का क्षेत्रफल निकालना है तो यहाँ पर फार्मूला लगाएंगे, कैनवस का क्षेत्रफल बराबर, तो कैनवस का क्षेत्रफल का फार्मूला लगाएंगे तो छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। इतनी बात आप लोग समझ गए होंगे। तो छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, पाई एल, पाई एल होता है, पाई एल। लेकिन यहाँ पर साथियों छिन्नक की जो ऊंचाई माने हैं आप लोग, छिन्नक की जो तिर्यक ऊंचाई एल वन माने हैं आप लोग, यहाँ पर देख लीजिए एल वन माने हैं तो पाई एल वन रखेंगे यहाँ पर, पाई एल वन और ब्रैकेट में R one plus R two होता है, तो R one plus R two रख दीजिए। उसके बाद प्लस शंकु के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर एल होता है, तो पाई पाई और यहाँ पर इसकी त्रिज्या जो है are to माने हैं। देखिए शंकु वाले की जो है त्रिज्या are to है, यानी कि इतना ये शंकु में भी है, इतना ये जो त्रिज्या शामिल है साथियों, ये जो है छिन्नक का ऊपरी सिरे त्रिज्या भी हो जाती है और शंकु की त्रिज्या भी हो जाती है, यानी ये दोनों का काम करता है। तो are to यहाँ पर क्या करेंगे, R two pi R two pi R two, और यहाँ पर साथियों जो है शंकु की तिरछी ऊंचाई क्या माने हैं, ये आप एल टू माने हैं, तो यहाँ पर पाई एल टू रख लीजिएगा। इतनी बातें आप लोग समझ गए होंगे।
अब इसमें क्या करना है, आप सभी को मान ला करके रख लेना है। मान ला करके रखेंगे तो आपका फाइनली आंसर निकल करके आ जाएगा। चलिए हम लोग मान रखते हैं, तो पाई का मान नहीं रखेंगे, ऐसे रहने दीजिएगा। उसके बाद साथियों आप क्या करेंगे, मान रखेंगे तो एल वन का मान कितना आया है, एल वन का मान देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पच्चीस आया है, तो गुणे में पच्चीस। उसके बाद आर वन are to का मान कितना आया है, आर वन are to का मान कितना है, दस और तीन है, तो यहाँ पर दस प्लस तीन, उसके बाद प्लस are to का मान कितना है, are to का मान यहाँ पर देखेंगे, are to का मान कितना है साथियों, तीन है, तो यहाँ पर तीन रखेंगे गुणे में तीन, और उसके बाद एल टू का मान कितना है साथियों, एल टू का मान पाँच है, तो पाँच रख दीजिएगा। यहाँ पर आप लोग को इतनी बातें समझ में आ गई होगी। अब उसके बाद क्या करते हैं, इसको कैलकुलेट करते हैं, तो पाई इंटू पच्चीस गुणे में दस तीन तेरह हो जाएगा, उसके बाद प्लस पाई इंटू ये हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा। अब उसके बाद साथियों इसका इसका गुणा करेंगे तो पाई पच्चीस का गुणा तेरह में कर दीजिएगा, तो पच्चीस का गुणा अगर आप तेरह में करते हैं तो आपका तीन सौ पच्चीस, तीन सौ पच्चीस आ जाएगा, पाई और इंटू तीन सौ पच्चीस प्लस में पाई इंटू पंद्रह है तो पाई इंटू पंद्रह। उसके बाद फाइनली इन दोनों को अगर आप जोड़ लेते हैं तो आपका आंसर जो आ जाएगा साथियों वो आ जाएगा तीन सौ चालीस, तीन सौ चालीस और इंटू पाई है तो पाई। ये आपका जो है स्टूडेंट सेमी जो है वर्ग मीटर में, वर्ग मीटर में ये आपका आंसर निकल करके आ जाता है। तो फाइनली यही इस प्रश्न का हल है। आशा करते हैं आप सभी लोग इस प्रश्न का भी हल समझ गए होंगे साथियों। अब अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट बहुत ही सावधानीपूर्वक कीजिएगा, क्योंकि इस प्रश्न में स्टूडेंट काफ़ी मगजमारी है। एक एक पार्ट का आप स्क्रीनशॉट ऐसे ले लीजिए। फाइनली यही रहा आंसर इसका। आते हैं अगले प्रश्न पे साथियों। तो साथियों ये रहा हमारा प्रश्न नंबर ग्यारह। इस प्रश्न में कहा गया है बीस सेंटीमीटर ऊंचाई और शीर्ष कोण साठ अंश वाले एक शंकु को उसकी ऊंचाई से बीचों बीच से होकर जाते हुए एक तल से दो भागों में काटा गया है, जबकि तल शंकु के आधार के समांतर है। यदि इस प्राप्त शंकु के छिन्नक का व्यास एक बटे सोलह सेंटीमीटर वाले एक तार के रूप में बदल दिया जाता है तो तार की लंबाई ज्ञात कीजिए। पहले आप इस प्रश्न का मतलब समझ लीजिए। यहाँ पर कहा गया है एक जो है साथ साथियों जो है शंकुआकार छिन्नक है, मैं उसको बना लेता हूँ जिसका शीर्ष कोण साठ अंश है। देखिए एक मिनट, नीले पेन्स का यूज करते हैं साथियों। तो फिगर मैं इसका बनाता हूँ, देखिएगा। फाइनली ध्यानपूर्वक समझिएगा स्टूडेंट इस प्रश्न को। ये प्रश्न काफ़ी अच्छा है, इसका कैलकुलेशन काफ़ी बेहतरीन है। देखिए यहाँ पर हमारा जो है एक शंक्वाकार छिन्नक बन गया। उसके बाद यहाँ पर ये बीचों बीच से काट दिया जाता है तो यहाँ पर आपका एक छिन्नक प्राप्त हो जाता है इस तरह से। अब इसका जो कोण है साथियों, इसको बीचों बीच से ऐसे काट दिया जाता है इस तरीके से, ऐसे इसको बीचों बीच से काट दिया जाता है। इतनी बातें आप लोग समझ गए होंगे। अब यहाँ पर आपको देखना है इसकी फाइनली कुल ऊंचाई कितना है। कुल ऊंचाई 20 सेंटीमीटर है। <coughs> यहाँ पर 20 सेंटीमीटर डिनोट कर लिया जाए साथियों, इस तरह से इसकी पूरी ऊंचाई 20 सेंटीमीटर मैंने कर लिया। अब बताइए आप सभी लोग इसका आधा आधा ऊंचाई कितना होगा। इसको आधे से काट दिया जाता है तो आधा आधा ऊंचाई कितना होगा, 10 सेंटीमीटर होगा ना। आधा आधा ऊंचाई 10 सेंटीमीटर ही तो प्राप्त होगा साथियों। इतनी बात आप लोग समझ गए होंगे। ये आपका 10 सेंटीमीटर प्राप्त हो जाता है। फाइनली इतनी बात आप लोग समझ गए होंगे। अब उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, आगे समझना है। <coughs> इसको क्या कह रहा है, इसको पिघला करके साथियों, इसको पिघला करके एक जो है एक बटे सोलह सेंटीमीटर व्यास का एक तार बनाया जाता है। इस तरह से एक बटे सोलह सेंटीमीटर इसको पिघला करके एक तार बनाया गया। ये मान लेते हैं एक तार है जो है, इसको काट करके पिघला करके जो है इसका व्यास एक बटे सोलह सेंटीमीटर है, एक बटे सोलह सेंटीमीटर है। इतनी बातें आप लोग समझ गए होंगे। अब उसके बाद क्या करना है आप सभी को, यहाँ पर देखिएगा आप लोग को ये फार्मूला लगाना है। आयतन का फार्मूला लगाएंगे इसमें, इसका आयतन बराबर इसका आयतन, लेकिन उसके पहले आयतन निकालने के पहले त्रिज्या की आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ पर आपको त्रिज्या निकालना पड़ेगा, तो आपको त्रिज्या अलग-अलग मानना पड़ेगा। देखिए ये निचला सिरा है तो निचले सिरे की त्रिज्या आर वन मान लेते हैं, आर वन मान लेते हैं, और ऊपरी सिरे की त्रिज्या are to मान लेते हैं। इस तरह से मैंने इसको are to कर लिया। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। और इस आकृति का नाम दे देते हैं, इसका नाम ए, और उसके बाद साथियों, और उसके बाद साथियों इसका नाम बी, यहाँ पर ये जो बिचला भाग है इसका नाम बी कर देते हैं। उसके बाद इधर सी कर देता हूँ, उसके बाद साथियों इधर यहाँ पी कर लेता हूँ, यहाँ पर क्यू कर लेता हूँ। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। अब उसके बाद क्या करना है, जो है साथियों आयतन निकालने के लिए त्रिज्या पता होना चाहिए। तो यहाँ पर आर वन are to का मान पता नहीं है, तो आर वन are to का मान पता कर लीजिए। तो आर वन are to का मान पता करने के लिए आपको यहाँ पर त्रिभुज लगाना पड़ेगा। <coughs> यहाँ पर शीर्ष कोण साठ अंश है, तो यहाँ पर इसको बीचों बीच से काट दिया जाता है तो तीस तीस अंश निकल करके आ जाएगा। इसके आंतरिक कोण जो है तीस तीस अंश बन जाएंगे।
अब त्रिज्या को पता करने के लिए क्या करना पड़ेगा, त्रिभुज लगाना पड़ेगा। तो पहले आप ये छोटा वाला त्रिभुज लगाइए तो यहाँ से are to का मान पता हो जाएगा। फिर बड़ा वाला त्रिभुज लगाएंगे तो यहाँ से आर वन का मान पता हो जाएगा। तो पहले त्रिभुज ए बी सी लगाते हैं, त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में, और इसमें क्या लगाएंगे, टेन थीटा के सहायता से निकालेंगे आर का मान। तो टेन थीटा बराबर क्या होता है साथियों, लंब बटे आधार होता है। आपको त्रिकोणमिति के फार्मूले याद करना पड़ेगा, लंब बटे आधार होता है। अब थीटा का मान देखिए, थीटा का मान तीस अंश है तो थीटा के जगह पे तीस अंश, तो टेन तीस अंश। उसके बाद बराबर में साथियों कोण के सामने वाला भुजा लंब होता है तो लंब आपका are to है, are to है, और आधार आपका क्या हो जाएगा साथियों, आधार आपका ए बी हो जाएगा। तो आधार आपका ए बी है तो ए बी रख दीजिए। अब इसमें मान ला करके रखते हैं तो टेन तीस अंश का मान कितना होता है, एक बटे अंडर रूट थ्री होता है। एक एक बटे अंडर रूट थ्री रखेंगे। उसके बाद are to का मान आपको निकालना है, are to रहने दीजिए। उसके बाद ए बी का मान देख लीजिए साथियों, ए से लेकर बी का मान कितना है, दस सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर आप लोग दस सेंटीमीटर रख लीजिएगा, <coughs> दस सेंटीमीटर। अब उसके बाद साथियों इसका क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, यानी तिरछा गुणा करेंगे। तो तिरछा गुणा करेंगे तो आपका वैल्यू जो निकल करके आएगा वो आएगा साथियों, मैं यहाँ पर तिरछा गुणा कर देता हूँ तो ये हो जाएगा are to, are to गुणे गुणे अंडर रूट थ्री बराबर दस, और अंडर रूट थ्री को इधर भेज दीजिएगा तो दस बटे अंडर रूट थ्री निकल करके आ जाएगा। इतनी बातें आप लोग समझ गए होंगे, यानी एक मान आपका निकल गया आर का। अब दूसरा मान आर का निकालेंगे साथियों, तो दूसरा मान कहाँ से निकालेंगे, <coughs> दूसरा मान के लिए आपको बड़ा वाला त्रिभुज लगाना पड़ेगा, त्रिभुज ए पी क्यू में, त्रिभुज ए पी क्यू में, त्रिभुज ए पी क्यू में, इसमें भी टेन थीटा लगाएंगे तो टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार होता है, लंब बटे आधार कर लीजिएगा। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद टेन थीटा बराबर यहाँ पर भी तीस अंश ही रखना है, लेकिन आपकी बार लंब और आधार का मान बदल जाएगा। आपकी बार लंब आपका ये हो जाएगा, यानी कि साथियों कोण के सामने वाला भुजा लंब पी क्यू हो जाएगा, यानी पी क्यू आपने are to माना है तो are to बटे आधार आपका बार आपकी बार ए पी हो जाएगा, तो ए पी कर लीजिएगा यहाँ पर। तो ए पी मैं रख लेता हूँ यहाँ पर साथियों, ए पी कर लेता हूँ। उसके बाद टेन तीस अंश का मान एक बटे अंडर रूट थ्री होता है, बराबर में are to का मान निकालना है। उसके बाद ए पी का मान साथियों आपका देख लीजिए, ए से पी तक पूरा मान कितना है, बीस सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर बीस रख लीजिएगा। इसका भी तिरछा गुणा कर दीजिएगा, तो इसका तिरछा गुणा करेंगे तो are to, एक मिनट, यहाँ पर आर वन माने हैं तो आर वन रखिए साथियों, यहाँ पर आर वन, एक मिनट आर वन, तो यहाँ पर आर वन आर वन गुणे under root under root three हो जाएगा बराबर बीस से करने बीस, तो आर वन बराबर अंडर रूट थ्री को इधर भेज देंगे तो बीस बटे अंडर रूट थ्री निकल करके आ जाएगा। तो यहाँ पर साथियों आर वन का मान भी ज्ञात हो गया। अब आपका जो है आयतन का फार्मूला लगा करके मान को निकाल लेना है। चलिए आइए अब हम लोग आयतन निकालते हैं। तो यहाँ पर ध्यानपूर्वक आप लोग को समझना है, एक बात आपको ये समझना है साथियों, क्योंकि देखिए इसको पिघला करके ये जो है बेलनाकार ये बनाया जाता है, तो इसका आयतन इसके बराबर होगा। तो यहाँ पर आप लोग फार्मूला क्या लगाएंगे, तो यहाँ पर आप फार्मूला लगाएंगे छिन्नक का आयतन बराबर जो है बेलनाकार तार का आयतन, छिन्नक का आयतन बराबर बेलनाकार तार का आयतन। अब फार्मूला लगाएंगे तो छिन्नक का आयतन क्या होता है, छिन्नक का आयतन होता है एक बटे तीन पाई एच, <coughs> छिन्नक का आयतन होता है एक बटे तीन पाई एच और ब्रैकेट में होता है आर वन का स्क्वायर प्लस are to का square plus R one into R two होता है। उसके बाद बराबर बेलनाकार, बेलन का आयतन क्या होता है, तो बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, एच एच मान लीजिए। और यहाँ पर इसी की ऊंचाई आपको ज्ञात करना है, इसी की ऊंचाई आपको ज्ञात करना है, तो इसकी ऊंचाई को कैपिटल एल मान लिया जाता है। इसकी ऊंचाई को साथियों हमने कैपिटल एच मान लिया। यहाँ पर कैपिटल एच बेलनाकार तार का आयतन, तो यहाँ पर ऊंचाई को कैपिटल एच कर लिया है। <coughs> अब ध्यानपूर्वक आप लोग को समझना है यहाँ पर साथियों। चलिए इसमें मान को रख रखते हैं। उसके बाद यहाँ पर इसकी जो ऊंचाई दी गई है साथियों, इसका जो जो है ऊंचाई दिया गया है, तो यहाँ पर जो छिन्नक की ऊंचाई है ये दस सेंटीमीटर है, यानी छिन्नक आपका यही इतना भाग है, पूरा तो शंकु शंकु शंकुआकार आकृति है, तो केवल हमें शंकुआकार छिन्नक का चाहिए, तो छिन्नक हमारा केवल इतना ही आकृति छिन्नक है, तो केवल हमें छिन्नक के ही पिघला करके तार बना रहा है, यानी केवल इसको ही पिघला करके ये तार बनाया जाता है साथियों, केवल छिन्नक वाले भाग को पिघला करके, यानी पूरे शंकुआकार आकृति में से इसको आधा काट दिया जाता है, आधा काटने के बाद जो छिन्नक प्राप्त होता है केवल इसी को पिघला करके ये तार बनाया जाता है। अब इसमें हम मान को ला करके रखते हैं, तो एक बटे तीन, एक मिनट पहले आप पाई से पाई दोनों तरफ काट दीजिए, तो एक बटे तीन गुणे उसके बाद एच का मान, यहाँ पर ये जो छिन्नक है साथियों इसका मान जो है एच, एच का मान दस, ये दस आप यहाँ पर लिख लीजिएगा, एक मिनट मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। छिन्नक की जो ऊंचाई है वो स्मॉल एच बराबर दस सेंटीमीटर, यहाँ पर आप साइड में से लिख सकते हैं जानकारी के लिए। <coughs> अब इसमें मान ला करके रखते हैं तो दस, उसके बाद साथियों आर वन are to का मान कितना आया है, आर वन आर वन का मान बीस बट, बीस बटे अंडर रूट थ्री आया है तो यहाँ पर बीस बीस बटे अंडर रूट थ्री और उसके बाद इसका स्क्वायर, उसके बाद प्लस में are to का मान कितना है, are to का मान दस बटे अंडर रूट थ्री है तो दस बटे अंडर रूट थ्री और इसका भी स्क्वायर है तो इसका भी स्क्वायर कर दीजिएगा। उसके बाद plus R one R two का मान कितना है, आर वन आर टू का मान बीस बीस बटे अंडर रूट थ्री और दस बटे अंडर रूट थ्री है। तो इसमें मान ला करके रखते हैं तो बीस बटे अंडर रूट थ्री, उसके बाद गुणे दस बटे अंडर रूट थ्री, इतना है इतना कर लेते हैं। उसके बाद बराबर में साथियों यहाँ पर जो है देखिए ये जो तार बनाया जाता है इसका व्यास एक बटे सोलह सेंटीमीटर है, तो इसकी त्रिज्या बनाएंगे तो साथियों यहाँ पर इसकी त्रिज्या निकालेंगे, तार की त्रिज्या, तार की त्रिज्या आर बराबर निकालेंगे एक बटे सोलह, एक बटे सोलह और इसमें एक बटे दो से गुणा कर देंगे, यानी कि ये भाग करेंगे तो कुल मिलाकर के ये ऊपर जाता है, तो आर बराबर ये हो जाएगा एक <coughs> एक बटे बत्तीस सेंटीमीटर, ये त्रिज्या आपका निकल करके आ जाएगा। यहाँ पर तार की जो है त्रिज्या पता हो गया एक बटे बत्तीस। अब इसमें मान ला करके रखते हैं तो एक बटे बत्तीस, उसके बाद गुणे में एक बटे बत्तीस, उसके बाद गुणे में एच, एच का मान निकालना है तो एच का मान आप रहने दीजिए ऐसे। अब आप लोग इसको कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट कीजिएगा तो यह हो जाएगा दस बटे तीन, उसके बाद गुणे में साथियों, उसके बाद ब्रैकेट के अंदर बीस बीस एम चार सौ हो जाता है, चार सौ प्लस अंडर रूट थ्री का स्क्वायर तीन हो जाता है, प्लस दस दो एम सौ हो जाता है, बटे अंडर रूट थ्री का स्क्वायर तीन हो जाता है, प्लस बीस दो एम दो सौ हो जाएगा, उसके बाद बटे अंडर रूट थ्री थ्री का गुणा होगा तीन आ जाएगा, उसके बाद बराबर में <coughs> इधर आपका क्या रहेगा, इधर आपका वैसे रहने दीजिए, यानी कि एक बटे बत्तीस गुणे एक बटे बत्तीस, उसके बाद गुणे में कैपिटल एच है तो कैपिटल एच का लीजिएगा, उसके बाद दस बटे तीन, उसके बाद गुणे में इसको एलसीएम लेकर के हल करेंगे तो इसका एलसीएम तीन हो जाएगा, तो ऊपर आपका चार सौ प्लस सौ, उसके बाद प्लस दो सौ हो जाएगा, दो सौ यहाँ पर कर दीजिएगा, उसके बाद बराबर में एक बटे बत्तीस, उसके बाद गुणे एक बटे बत्तीस, गुणे में कैपिटल एच है तो कैपिटल एच। उसके बाद कैलकुलेट करेंगे साथियों तो दस बटे तीन, उसके बाद में गुणे में ये पूरा जोड़ लीजिएगा, इसको पूरा जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा चार दो छः, चार दो छः एक सात सौ हो जाएगा, तो सात सौ, सात सौ बटे में तीन, उसके बाद बरे बराबर में एक बटे बत्तीस, एक बटे बत्तीस गुणे एक बटे बत्तीस गुणे में इधर कैपिटल एच चल रहा है तो कैपिटल एच कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर एक मिनट जो एच ज्ञात करना है इसको प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दीजिए।
उसके बाद अब इसमें क्या करेंगे, इस वैल्यू को इधर पक्षांतर कर दीजिएगा, तो ये आपका हो जाएगा, इसका गुणा इसमें कर देंगे तो ये सात हज़ार हो जाएगा, एक ज़ीरो और बढ़ जाएगा इसमें, सात हज़ार बटे ये हो जाएगा तीन त्रिक का नौ, ये आपका नौ हो जाएगा। उसके बाद ये आएगा इधर, तो ये इधर गुणे के रूप बटे के रूप में इधर आएगा तो गुणे में हो जाएगा, तो ये बत्तीस, बत्तीस गुणे बत्तीस, उसके बाद बराबर में इधर कैपिटल एच चल रहा है, कैपिटल एच चलने दीजिए। अब इसको काटे पीटेंगे साथियों, इसको कैलकुलेट करेंगे हम लोग, हल करेंगे कैलकुलेशन करके, तो देखते हैं हमारा मान कितना आता है। आइए इसको कैलकुलेट किया जाए। तो यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे साथियों आपका, इसका इसमें गुणा करेंगे तो ये आपका आ जाएगा, ये फाइनली आपका निकल करके आएगा। मैं आपको बता देता हूँ, मैं आपको एक एक कैलकुलेशन बता देता हूँ। ये आ जाएगा सात हज़ार और गुणे बत्तीस गुणे बत्तीस किए तो एक एक हज़ार चौबीस हो जाएगा, एक हज़ार चौबीस, उसके बाद बटे में नौ है तो नौ, और बराबर में कैपिटल एच, कैपिटल एच है तो कैपिटल एच मान के रखिएगा। अब उसके बाद फाइनली इसका अगर आप गुणा कर लेते हैं साथियों, इसका गुणा अगर आप सात हज़ार में एक हज़ार बत्तीस का गुणा कर लेते हैं तो ये आपका आ जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा साथियों, मैं आपको कैलकुलेट करके बताता हूँ, ये आ जाएगा सात एक छः आठ तीन जीरो, उसके बाद बटे में नौ है तो नौ कर लेंगे, बराबर में कैपिटल एच चल रहा है। अब उसके बाद इसका भाग कर देते हैं साथियों, तो ये आपका आ जाएगा उन्यासी हज़ार उन्यासी लाख छः हज़ार चार सौ चौवालीस, चार सौ चौवालीस, ये आपका बराबर एच में आ जाएगा। तो ये आपका सेंटीमीटर में आता है साथियों। अगर इसको आप मीटर में बदलना चाहते हैं तो इसमें आप जो है क्या करेंगे, सौ से भाग कर देंगे, तो सौ से भाग कर देंगे तो सात नौ छः चार चार, उसके बाद बटे में सौ, सौ से भाग कर दीजिएगा तो ये आपका जो आंसर आएगा वो मीटर में निकल करके आ जाएगा। तो ये आपका आ जाएगा सात हज़ार नौ सौ चौंसठ, सात हज़ार नौ सौ चौंसठ पॉइंट चार चार पॉइंट चार चार मीटर मीटर। तो ये आपका आंसर निकल करके आ जाता है। आशा करते हैं आप सभी लोग इस प्रश्न का हल समझ गए होंगे। तो अगर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कैलकुलेशन बहुत ही इसका शानदार है, बहुत ही ज़बरदस्त इसमें कैलकुलेशन है, तो इसको आप लोग को ध्यानपूर्वक हल करना है। अब यहाँ से आप इसको स्क्रीनशॉट कर सकते हो। तो साथियों वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो चुका है, इसलिए आज के वीडियो में इतना ही। आप लोग इसको ध्यानपूर्वक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, नहीं तो अन्यथा इस प्रश्न को हल करने में गड़बड़ हो सकता है। चलिए साथियों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत साथियों।